हेलो फ्रेंड्स, मैं हरिन प्रताप सिंह आप सभी लोगों का अपने इस एजुकेशनल चैनल पर स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में इकोनॉमिक्स के अंतर्गत उदासीनता वक्र विश्लेषण की मान्यताओं को पढ़ेंगे, जिसे इंग्लिश में Assumptions of Indifference Curve Analysis कहते हैं। फ्रेंड्स, इसके प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको समझाया था कि उदासीनता वक्र क्या होता है, उदासीनता विश्लेषण क्या होता है, या या, या उदासीनता मांग अनुसूची क्या होती है, और फिगर के माध्यम से सारी चीजों को बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया था मैंने। इस वाले वीडियो में हम लोग जो है उदासीनता वक्र विश्लेषण की मान्यताओं को पढ़ेंगे। देखिए, किसी भी सिद्धांत की जो मान्यताएँ होती हैं वह एक प्रकार से उसकी शर्त होती हैं। मान्यताओं का मतलब उन आवश्यक दशाओं से होता है या उन आवश्यक शर्तों से होता है जिनके होने पर ही वह नियम जो है पूरी तरह से लागू होगा, पूरी तरह से अप्लाई होगा, नहीं तो नहीं होगा। उदासीनता वक्र विश्लेषण की मान्यताओं को बताने से पहले मैं एक बार फिर से आपको बता देना चाहता हूँ कि उदासीनता वक्र किसको कहते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसकी परिभाषा को लिखा है, उदासीनता उदासीनता वक्र की परिभाषा को लिखा है कि उदासीनता वक्र क्या होता है, चूंकि मैंने इसको पहले एक्सप्लेन किया, लेकिन आपको जो एक बार एक बार जो है मैं इसको रिमाइंड करा देना चाहता हूं। देखिए, इसकी परिभाषा है कि उदासीनता वक्र दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को व्यक्त करने वाले बिंदुओं का बिंदुपथ होता है जिससे उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। आई रिपीट, उदासीनता वक्र दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को व्यक्त करने वाले बिंदुओं का बिंदुपथ होता है जिससे उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको फिगर के माध्यम से समझाना चाहता हूं। देखिए, ये है, यह यहाँ पर वाई ओ ओ है और यहाँ पर एक्स लिखा हुआ है। इसका मतलब है ओ वाई एक्सिस पर जो है वाई वस्तुओं की मात्रा को दर्शाया गया है और ओ एक्स एक्सिस पर एक्स वस्तु की मात्राओं को दर्शाया गया है। अब ये ये देखिए जो आईसी है ये इसको Indifference कर्व बोलते हैं, मतलब ये उदासीनता वक्र है। मैंने अभी अभी आपको इसका इसकी परिभाषा बताया था कि उदासीनता वक्र दो वस्तुओं की, दो वस्तुएँ, ये एक वाई है और एक एक्स है, एक वाई है और एक्स है, दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को, विभिन्न संयोग है, मतलब यहाँ पर 20, यहाँ पर ए की 20, सॉरी वहाँ यहाँ पर जो है वाई की 20 इकाई का उपभोग किया जा रहा है, तो यहाँ पर नीचे एक्स की दो इकाई का उपभोग किया जा रहा है, यहाँ पर 15 इकाई का उपभोग किया जा रहा है। ये, ये जो संयोग बन रहा है, संयोग बी जो है, संयोग बी पर 15 इकाई का वाई का उपभोग किया जा रहा है और एक्स की 4 इकाई का। संयोग सी पर 11 की वाई, वाई की 11 इकाई का और एक्स की 6 इकाई का। संयोग डी पर 8 की वाई की 8 इकाई का और एक्स की एट इकाई का और यहाँ संयोग ई पर वाई की सिक्स इकाई का और एक्स की टेन इकाई का उपभोग किया जा रहा है। तो यहाँ पर मैंने बताया था कि उदासीनता वक्र दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को व्यक्त करने वाले बिंदुओं का बिंदुपथ होता है। देखिए ना, बिंदुओं का बिंदु A B C D E बिंदुओं का बिंदुपथ होता है जिससे उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। अर्थात ये जो विभिन्न, ये दो वस्तुओं के जो विभिन्न संयोग हैं, संयोग ए बी सी डी कह रहा है कि वह उन बिंदुओं का बिंदु पथ होता है, इससे उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। मतलब उस उपभोक्ता को जो है ए पर भी वही संतुष्टि मिल रही है, बी पर भी वही मिल रही है और सी पर भी मिल रही है और डी पर भी मिल रही है और ई पर भी मिल रही है। मैं एक बार फिर समझाऊं, देखिए ये जो है आईसी लिखा है मतलब ये इंडिफरेंस कर्व है, ये ओ वाई एक्सिस पर वाई वस्तुओं को दर्शाया गया है और ओ एक्स एक्सिस पर एक्स वस्तुओं को दर्शाया गया है। अब यहाँ पर उपभोक्ता जो है वाई की बीस इकाई का उपभोग कर रहा है और एक्स की दो इकाई का उपभोग कर रहा है तो तो दोनों वस्तुओं का, के उपभोग का जो संयोग बन रहा है वो बिंदु ए बन रहा है। पर और दूसरे पर फिर क्या है, संयोग बी पर पंद्रह इकाई वाई की प्रयोग उपभोग कर रहा है और एक्स की चार इकाई कर रहा है। सी संयोग पर ग्यारह की वाई की ग्यारह इकाई का उपभोग कर रहा है कर रहा है और एक्स की सिक्स इकाई का। उसके बाद संयोग डी पर वाई की एट इकाई का प्रयोग कर रहा है और एक्स की एट इकाई का, और संयोग ई पर वाई की सिक्स इकाई का उपभोग कर रहा है और एक्स की टेन इकाई का। तो इन सभी जो विभिन्न संयोग हैं वस्तुओं के उपभोग के, इन सभी पर उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। इसीलिए इसकी परिभाषा इसीलिए इसकी परिभाषा है कि उदासीनता वक्र दो वस्तुओं के उन विभिन्न संयोगों को व्यक्त करने वाले बिंदुओं का बिंदु पथ होता है, जिससे उपभोक्ता को समान संतुष्टि प्राप्त होती है। क्योंकि ये सारी चीजें मैं इसके प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूं, लेकिन यहाँ पर मैं रिमाइंड करने के लिए आपको इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं। अब आइए हम लोग अपने मूल बिंदु पर आते हैं कि उदासीनता वक्र की मान्यताएँ क्या होती हैं। देखिए, उदासीनता वक्र विश्लेषण की जो इसकी पहली मान्यता है वह है उपभोक्ता का विवेकपूर्ण व्यवहार, रैशनल बिहेवियर ऑफ कंज्यूमर। देखिए, इस विश्लेषण की पहली मान्यता यह है कि उपभोग, उपभोग कर, पहली मान्यता है कि उपभोग करते समय उपभोक्ता विवेकपूर्ण व्यवहार करता है। देखिए, इसकी पहली मान्यता यह है कि उपभोग करते समय उपभोक्ता जो है विवेकपूर्ण व्यवहार करता है। सचमुच में अधिकतम संतुष्टि मिलना तभी संभव है जब उपभोक्ता सोच समझकर कम उपयोगी वस्तुओं के स्थान पर अधिक उपयोगी वस्तुओं पर व्यय करे। मैं फिर से समझाना चाहता हूं आपको कि उपभोक्ता जो है उपभोक्ता जो है उपभोग करते समय विवेकपूर्ण व्यवहार वह अपनाता है। देखिए, उपभोक्ता क्या होता है? वह जो है अपनी संतुष्टि को अधिकतम करना चाहता है। तो वह अपनी संतुष्टि को अधिकतम तभी करेगा जब वह सोच समझकर व्यय करेगा। और सोच समझकर व्यय करने का मतलब यह है कि वह कम उपयोगी वस्तुओं के स्थान पर अधिक अधिक वस्तु अधिक उपयोगी वस्तुओं का उपभोग करे, या ऐसे भी कह सकते हैं कि वह कम उपयोगी वस्तुओं के स्थान पर स्थान पर जो है अधिक उपयोगी वस्तुओं पर व्यय करे। अब आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा उदासीनता वक्र विश्लेषण की पहली मान्यता कि उपभोक्ता का विवेकपूर्ण व्यवहार मतलब उपभोक्ता जो है एक विवेकपूर्ण व्यवहार करता है। मतलब अपने विवेक वस्तुओं पर व्यय करते समय अपने विवेक का प्रयोग करता है कि किस प्रकार मैं अपनी संतुष्टि को अधिकतम कर सकता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इसकी अगली मान्यता है कि क्रमवाचक दृष्टिकोण, ऑर्डिनल व्यू पॉइंट। इसकी अगली मान्यता है क्रमवाचक दृष्टिकोण, ऑर्डिनल व्यू पॉइंट। अब आइए कि क्रमवाचक दृष्टिकोण क्या होता है, हम इसको समझते हैं। देखिए, इसमें कि उपभोक्ता उपभोग संयोगों से प्राप्त संतुष्टि को एक वरीयता क्रम प्रदान करता है। ध्यान सुनिएगा, इस उपभोक्ता जो है उप, उपभोग संयोगों से प्राप्त संतुष्टि को एक वरीयता क्रम प्रदान करता है, क्योंकि संतुष्टि एक मनोवैज्ञानिक विचार है जिसे संख्यात्मक रूप में नहीं मापा जा सकता। मैं इस फिर से समझाना चाह रहा हूं, क्रमवाचक दृष्टिकोण का मतलब यह है जैसे कि उपभोक्ता उपभोग कर रहा है, मान लीजिए कि बीस, बीस इकाई वाई की प्रयोग कराया है, दस इकाई एक्स की, फिर, फिर जो है पंद्रह इकाई वाई की कर रहा है, फिर बारह इकाई एक्स की, या ये विभिन्न विभिन्न संयोग जो विभिन्न दो वस्तुओं का जो विभिन्न संयोग है विभिन्न मात्राओं का, तो वह क्या करता है कि उनसे जो मिलने वाली संतुष्टि उनको एक क्रम प्रदान करता है। बस वह क्रम प्रदान करने का मतलब यह, यह है कि वह जो इसको सजा लेता है क्रम में कि नहीं, इससे अधिक संतुष्टि मिल रही, इससे कम मिल रही, इससे कम मिल रही, इससे उससे भी कम मिली या इससे सबसे ज्यादा मिल रही है, तो उसको एक क्रम प्रदान करता है। क्यों कम क्रम प्रदान करता है? क्योंकि संतुष्टि जो है एक मनोवैज्ञानिक विचार, एक साइकोलॉजिकल थॉट है। इसे जो है केवल आप महसूस कर सकते हैं और क्यों और इसे संख्यात्मक रूप में नहीं मापा जा सकता कि जो है हमें संतुष्टि प्राप्त हो रही पांच इकाई के बराबर, छह इकाई के बराबर, सात इकाई के बराबर, आप इसको नहीं मा, माप सकते, इसलिए वह जो है इसे एक वरीयता क्रम प्रदान करता है। अब आशा करता हूं कि ये दूसरा पॉइंट भी आपको समझ में आ गया होगा। देखिए इसका थर्ड पॉइंट जो है, जो थर्ड मानता है इसकी, इसकी तीसरी मानता है कि विभाजित एवं समरूप वस्तुएं क्या है? विभाजित एवं समरूप वस्तुएं, डिविजिबल एंड होमोजेनस गुड्स। देखिए विभाजित एवं समरूप वस्तुओं का मतलब क्या है? उदासीनता वक्र विश्लेषण इस मान्यता पर आधारित है कि उपभोक्ता जिन वस्तुओं का उपभोग कर रहा है वे ऐसी वस्तुएं हैं जिनको छोटे छोटे भागों में बांटा जा सकता है। ध्यान सुनिएगा, मैं क्षमा चाहता हूँ डिस्टर्ब के लिए। फिर सुनिएगा, उपभोक्ता जिन वस्तुओं का उपभोग कर रहा है वे ऐसी वस्तुएँ हैं जिनको छोटे छोटे भागों में में बांटा जा सकता है। इसलिए ये थर्ड पॉइंट रखा गया है, विभाजित एवं समरूप वस्तुएँ। समरूप का मतलब समरूप का मतलब जिस, जिन वस्तुओं का वह उपभोग कर रहा है वे, वह हर इकाई उसकी समरूप है, मतलब समान है। विभाजित एवं समरूप वस्तुओं का मतलब क्या है? विभाजित का मतलब है कि उपभोक्ता जिन वस्तुओं का उपभोग कर रहा है वे ऐसी वस्तुएँ हैं जिनको छोटे छोटे भागों में बांटा जा सकता है। और समरूप का मतलब, समरूप का मतलब है कि वह जो विभिन्न इकाइयों का उपभोग कर रहा है, मतलब वाई की और एक्स की, वह सभी वस्तुएँ जो है समरूप है। गुण, वह जो है गुण या आकार में जो है वह क्या है, समरूप है, समान है उसकी हर एक इकाई, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। अब आशा करता हूँ कि ये थर्ड पॉइंट भी समझ में आ गया होगा। देखिए जो चौथी मान्यता है वह है दुर्बल क्रमबद्धता। क्या है? दुर्बल क्रमबद्धता, जिसको वीक ऑर्डरिंग बोलते हैं। <clears throat> देखिए उदासीनता वक्र विश्लेषण दुर्बल क्रमबद्धता की मान्यता पर आधारित है। यह मान्यता स्पष्ट करती है कि उपभोक्ता दो संयोगों के मध्य उदासीन हो सकता है। ध्यान सुनिएगा, <clears throat> यह मान्यता स्पष्ट करती है कि उपभोक्ता दो संयोगों के मध्य उदासीन हो सकता है, किंतु प्राप्त संयोगों में से एक संयोग को अन्य की तुलना में नहीं चुन सकता। मैं <clears throat> I repeat, यह मान्यता यह स्पष्ट करती है कि उपभोक्ता दो संयोगों के मध्य उदासीन हो सकता है, किंतु प्राप्त संयोगों में से एक संयोग को अन्य की तुलना में नहीं चुन सकता। अगली मान्यता है सकर्मकता। क्या है सकर्मकता, जिसको ट्रांजिटिविटी भी बोलते हैं, ट्रांजिटिविटी बोलते हैं। देखिए इस मान्यता का अर्थ है कि यदि एक उपभोक्ता के लिए ए की अपेक्षा बी संयोग अधिक संतुष्टिदायक है, ध्यान सुनिएगा, यदि एक उपभोक्ता के लिए ए की अपेक्षा बी संयोग अधिक संतुष्टिदायक है, मैंने कहा कि ए की अपेक्षा बी अधिक संतुष्टिदायक है, यहाँ पर लेस देन का मार्क लगाया, मतलब ए छोटा है बी से, मतलब ए संतुष्ट, कम संतुष्टि दे रहा है बी के अपेक्षा, ऐसा कहने मतलब है बी ए से ज्यादा संतुष्टि दे रहा है। तो फिर सुनिएगा, यदि एक उपभोक्ता के लिए ए की अपेक्षा बी संयोग अधिक संतुष्टिदायक है, बी अधिक संतुष्टि दे रहा है ए की अपेक्षा, और बी की तुलना में वह सी संयोग से अधिक संतुष्टि प्राप्त करता है, और यदि बी बी की अपेक्षा जो है सी संयोग से अधिक संतुष्टि मिल रही है, ठीक है, मतलब ए से अधिक, ए से अधिक बी से मिल रही है और बी से अधिक सी से मिल रही है, तो सी का संयोग, तो सी का संयोग निश्चित रूप से ए से क्या होगा? निश्चित रूप से ए से अधिक होगा। यह जो है यह निश्चित रूप से ए से अधिक होगा। क्या कहने मतलब निश्चित रूप से C, C greater than A. एक बार मैं इस बात को फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि यदि एक उप-, उपभोक्ता के लिए ए की अपेक्षा बी अधिक संतुष्-, संतुष्टिदायक है और बी की तुलना में वह सी संयोग से अधिक संतुष्टि प्राप्त करता है, तो सी संयोग का संतोष निश्चित ही ए संयोग से अधिक होगा। अब मैं, अब मैं ऐसा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट पॉइंट है सिक्स जो है, सिक्स पॉइंट है कि चुनाव में संगति। चुनाव में संगति किसके चुनाव में? दो वस्तुओं के चुनाव में। <clears throat> देखिए, तट-, तटस्थता वक्र विश्लेषण उपभोक्ता के व्यवहार में संगति मानकर चलता है। अब संगति का क्या अर्थ है, सोच रहे होंगे कि संगति का क्या अर्थ है, तो इसका यह अर्थ है कि यदि वस्तुओं के ए संयोग का संतोष बी संयोग की अपेक्षा आज अधिक है, ध्यान सुनिएगा, यदि संयोग ए, ए का जो सं-, संयोग ए से जो संतुष्टि प-, प्राप्त हो रही है वह जो है बी की अपेक्षा अधिक है। आज, आज जो है सं-, संयोग ए से प्राप्त होने, होने वाली संतुष्टि संयोग बी से प्राप्त होने वाली संतुष्टि से अधिक है, तो वह कल भी रहेगा। यही संगति का, यही संगति का यही मतलब चुनाव में संगति का, तो वह कल भी रहेगा। इसका मतलब है कि यदि वह जो है बी के पीछे आज ए का चुनाव कर रहा है तो कल भी वह ए का ही चुनाव करेगा। एक बार, एक बार फिर से सुनिए, चुनाव में संगति क्या मतलब है? तटस्थता वक्र विश्लेषण उपभोक्ता के व्यवहार में संगति मानकर चलता है। इसका यह अर्थ है कि यदि वस्तुओं के ए संयोग का संतोष बी संयोग की अपेक्षा आज अधिक है तो वह कल भी रहेगा। दूसरे शब्दों में संतोष की दृष्टि से ए हमेशा बी से अधिक रहेगा, बी कभी भी ए से अधिक नहीं हो सकता। अब आशा करता हूँ कि ये सिक्स पॉइंट भी समझ में आ गया होगा। ये लास्ट है, लास्ट पॉइंट है इसका मान्यता का, घटती सीमांत प्रतिस्थापन दर। क्या है घटती सीमांत प्रतिस्थापन दर? से इंग्लिश में diminishing marginal rate of substitution बोलते हैं। <clears throat> अब इसको, इसको भी समझ लेते हैं कि इसका क्या मतलब है।
देखिए, इसका मतलब है कि तटस्थता वक्र विश्लेषण यह मानकर चलता है कि जब एक उप, उपभोक्ता किसी एक वस्तु, ध्यान सुनिए, किसी, जब एक उपभोक्ता किसी एक वस्तु मान लीजिए वाई के लिए दूसरी वस्तु मान लीजिए एक्स की मात्रा प्रतिस्थापित करता है तो ज, तो वैसे वैसे वह एक्स के लिए वाई की पहले के अपेक्षा कम मात्रा छोड़ने के लिए तैयार होता है। मैं इसे आपको सरल शब्दों में समझा रहा हूं। मान लीजिए कि एक उपभोक्ता है जो 20 इकाई वाई की प्रयोग कर रहा है और 15 इकाई एक्स की प्रयोग कर रहा है। अब वह जो है, अब क्या किया कि वह 25 इकाई जो है वाई की उपभोग करना चाह रहा है, तो वह अब, अब जो है वह 25 इकाई वाई की उपभोग कर रहा है, तो अब वह जो है उपभोग करेगा 10 इकाई एक्स की 10 इकाई का। अब, अब फिर जो है वह वाई की 30 इकाई का उपभोग कर रहा है, तो वह जो है एक्स की जो है, एक्स की आठ, आठ इकाई, आठ इकाई का उपभोग करेगा, मतलब वह दस से आठ मतलब दो इकाई छोड़ा। अब जो है वह वाई की 25 इकाई का उपभोग कर रहा है, तो वह जो है एक्स की, एक्स की सात इकाई का उपभोग करेगा, मतलब एक इकाई छोड़ेगा, मतलब जो वह वस्तु का वाई के, वाई का लगातार उपभोग जो वह बढ़ा रहा है, और निश्चित रूप से जो वाई का उपभोग बढ़ाएगा तो एक्स का घटाएगा, लेकिन जब एक्स का वह घटाएगा तो घटते क्रम में घटाएगा, मतलब पहले दस इकाई छोड़ा है, फिर पांच इकाई, तो फिर चार इकाई, फिर दो, ऐसे इस तरह घटते क्रम में वह करेगा। यही इसे, इसे ही क्या कहते हैं, घटती सीमांत प्रतिस्थापन दर कहते हैं। एक बार फिर से सुन लीजिए, चाहे तो आप इसको नोट भी कर, कर सकते हैं। देखिए, तटस्थता वक्र विश्लेषण यह भी मानकर चलता है कि जब एक उपभोक्ता किसी एक वस्तु, मान लीजिए वाई के लिए दूसरी वस्तु एक्स की मात्रा प्रतिस्थापित करता जाता है, वैसे वैसे वह एक्स के लिए वाई की पहले की अपेक्षा कम मात्रा छोड़ने के लिए तैयार होता है। तो फ्रेंड्स, ये रहा उदासीनता वक्र विश्लेषण की मान्यता। आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत उपयोगी है, क्योंकि परीक्षा में दे देता है, इस तरह प्रश्न पूछेगा कि कौन सी, इसमें से कौन सी जो है उदासीनता वक्र विश्लेषण की मान्यता नहीं है। तो जब तक आप अच्छे तरीके से पढ़े नहीं रहेंगे तब तक आप जो है जान नहीं सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने की बहुत बहुत धन्यवाद, और यदि अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा और अपने कमेंट जरूर दीजिएगा, क्योंकि कमेंट से ही जो है प्रोत्साहन मिलता है या सुधार करने का मौका मिलता है। तो फ्रेंड्स, मैं एक बार आपको फिर से धन्यवाद देता हूँ। Thank you.